हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बजट का एक टॉपिक डिस्कस करूंगा जिसका नाम है revenue receipts versus capital receipts. इसमें डिफरेंस क्या है, Revenue Receipts और Capital Receipts में क्या फ़र्क है? तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो सबसे पहले मैंने हेडिंग बनाई हुई है Revenue Receipts और यहाँ पे Capital Receipts. तो सबसे पहले Revenue Receipts क्या होती हैं? Revenue Receipts वो रिसीट्स होती हैं which do not impact asset and liability status of the government. Revenue receipts मतलब पैसा तो आ गया मगर गवर्नमेंट की एसेट और लाइबिलिटी में कोई फर्क नहीं पड़ा। जो एसेट्स थे वो वैसे के वैसे ही रहेंगे और जो लाइबिलिटी है वो भी वैसे की वैसी ही रहेगी। बट Capital Receipts क्या करती हैं, इंपैक्ट करती है एसेट लाइबिलिटी को। Capital Receipts में पैसा तो आ जाता है मगर या तो गवर्नमेंट कर्जा ले रही है जिससे लाइबिलिटी बढ़ रही है, या अपनी जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग सरकारी कंपनी उनको बेच रही है जिसकी वजह से एसेट्स कम हो रहे हैं। अब Capital Receipts और Revenue Receipts को मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है पिछली वीडियोस में, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसका लिंक चेक कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट आ जाता है, these receipts do not leave any burden on the future generation. For example, revenue receipt से जो भी पैसा आया, जैसे टैक्स से या नॉन टैक्स से, उसे गवर्नमेंट के ऊपर फ्यूचर बर्डन नहीं पड़ता, क्योंकि गवर्नमेंट को जो भी हम लोग टैक्स दे रहे हैं तो गवर्नमेंट ये थोड़ी ना कहती है कि मैं टैक्स वापस करूंगी, तो गवर्नमेंट की लाइबिलिटी और एसेट पे भी कोई फर्क नहीं पड़ा और फ्यूचर में बर्डन भी नहीं कोई पड़ा। ऑन द अदर हैंड जो Capital Receipts होती हैं वो गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन छोड़ जाती हैं या फ्यूचर जनरेशन के ऊपर बर्डन छोड़ जाती हैं, क्योंकि इसमें एक Components आता है बोरोइंग्स। बोरोइंग से गवर्नमेंट के रिसीट्स मतलब पैसा तो आ जाएगा बट वो पैसा गवर्नमेंट को कभी ना कभी वापस करना पड़ेगा, जिससे कि लाइबिलिटी चढ़ती रहेगी, मतलब फ्यूचर जनरेशन पे बर्डन चढ़ गया। थर्ड पॉइंट आ जाता है high revenue receipts point out to the sound financial health. अब आप दिमाग से सोचो, Revenue Receipts बहुत ज्यादा है, इसका मतलब ये कि गवर्नमेंट टैक्स और नॉन टैक्स से काफी ज्यादा पैसा इकट्ठा कर रही है, और अगर टैक्स और नॉन टैक्स से काफी ज्यादा पैसा इकट्ठा हो पा रहा है तो इससे पता लगता है कि इकोनॉमी बहुत अच्छे तरीके से चल रही है, तभी तो लोग टैक्स और नॉन टैक्स ज्यादा भर रहे हैं। ऑन द अदर हैंड अगर आपकी हाई Capital Receipts हैं तो इसका मतलब ये है कि poor financial health of the economy. इसका मतलब ये है कि कोई भी कंट्री अगर Capital Receipt से ज्यादा पैसा हासिल कर पा रही है बजट में, तो मतलब उस कंपनी का बेड़ा गर, उस कंट्री का बेड़ा गर्क होना शुरू हो गया और उस कंट्री में मतलब सब कुछ नुकसान में चल रहा है। अब आप खुद सोचो, Capital Receipts क्या होती हैं? वो पैसा जो आप या तो लोन से लेते हो या फिर आप अपनी कंपनियां बेच बेच के इकट्ठा करते हो। तो अगर कोई भी गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और वो पैसा अपने एसेट्स को बेच के कमा पा रही है या फिर किसी से लोन से ले पा रही है, तो देश का तो फिर आपको पता ही है, कंट्री का तो फिर बेड़ा गर्क ही होगा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Next video में मैं लाऊंगा Budget Expenditure पे। Till then take care, have a nice day.